अस्सलामुअलैकुम, Salihah Ali vlog में welcome. उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आज मैं बहुत मज़े की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये बहुत सिंपल भी है, चिकन क्रेप्स। चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मुझे ये चीज़ें चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दो दरमियाने साइज़ की मैंने प्याज ली है, ऑमलेट काट इसे चॉप करके काट लेना है छोटा छोटा। एक चिकन ब्रेस्ट लिया है, इसको भी छोटा छोटा काट लिया है। हाफ टेबल स्पून अदरक की पेस्ट और हाफ टेबल स्पून लहसुन की paste, 1 tablespoon ketchup, 2 tablespoon मैदा और 1 कप दूध। और स्पाइसेस में हमें चाहिए 1 teaspoon red chilli powder, 1 teaspoon red chilli flakes और 1 टीस्पून भुना हुआ पीसा हुआ ज़ीरा, 1 टीस्पून सूखा धनिया पीसा हुआ और नमक मैंने अपने टेस्ट के हिसाब से लिया है हाफ टेबल स्पून। आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लें जितना आपने डालना है। अब एक पैन में मैंने 1 टेबल स्पून ऑयल डाला है, इसमें मैं प्याज डाल दूंगी। प्याज को 2 से 3 मिनट हम कुक करेंगे। इसको सॉफ्ट करना है, इसका कलर गोल्डन नहीं करना ताकि इसका पानी ख़त्म हो जाए। 2 मिनट इसको कुक कर लिया। अब हम इसमें लहसुन अदरक की पेस्ट डाल देंगे। इसको भी हम 2 मिनट कुक कर लेंगे। अब इसके अंदर हम चिकन ऐड कर देंगे। चिकन का कलर वाइट हो जाए फिर हम इसमें स्पाइसेस डालते हैं। चिकन का कलर वाइट हो गया, अब हम इसमें स्पाइसेस ऐड कर देंगे। ये सारे स्पाइसेस हम इसमें डाल देंगे। बहुत ही मज़े की खुशबू आ रही है।
अब हम चिकन को 3 से 4 मिनट के लिए दम पे रख देंगे ताकि चिकन गल जाए हमारा। अब हम इसको दम पे रख देते हैं। 4 मिनट हो गए हैं। अब हमने इसको खोल लिया, ये हमारा रेडी हो गया। अब इसमें हम केचप ऐड करते हैं। केचप अच्छी तरह से मिक्स कर लिए। अब हम इसमें 1 कप दूध डालेंगे। 1 कप दूध डाल देंगे इसमें। फ्लेम थोड़ी हम ज़्यादा कर देंगे, तेज़। अब हम इसमें मैदा डाल देंगे, इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। चिकन हमारा तैयार हो गया। अब हम क्रेप्स का बैटर तैयार कर लेते हैं। अब हम क्रेप्स का बैटर तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने एक बाउल में 2 अंडे डाले हैं, इनको हम अच्छी तरह से फेंट लेंगे। 2 अंडे डाले हैं। अब इसमें हम हाफ टी स्पून सोल्ट डालेंगे और इसके साथ इसमें मैदा डाल देंगे एक प्याली। अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके दूध डालेंगे और इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा करके दूध डालते जाएं आप इसमें। क्रेप्स के बैटर को अच्छी तरह से मैंने बीट कर लिया। इसमें कोई लम्स नहीं होना चाहिए, कोई गुठली नहीं होनी चाहिए। अब इसमें 2 टेबलस्पून मैं पानी डालूंगी। इसको फिर मैं बीट कर लूँगी अच्छी तरह से। इस बैटर को अच्छी तरह आप चम्मच से ही बीट कर लें। ये बिल्कुल स्मूथ सा हो गया है जैसा, इसमें कोई गिल्टी नहीं है। इस तरह ये हो। अब एक नॉन स्टिक पैन लेंगे, इसको ग्रीस कर लेंगे ऑयल से। ग्रीस करने के लिए आप इसको इस तरह भी कर सकते हैं ताकि ये सारा स्प्रेड हो जाए।
अब हम एक चम्मच लेंगे ऐसा गोल और इसमें मैदा डाल देंगे और इस बैटर को डालकर फिर इसको पकड़कर इस तरह से इसको स्प्रेड करना है ताकि ये अच्छी तरह से हो जाए। साइड चेंज कर लेंगे, पलट लेंगे इसकी साइड। इसको वाइट वाइट ही हमने उतार लेना है बस। अब ये हो गया, हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह से दूसरा चम्मच भी डालेंगे। चम्मच डालने के बाद आपने इसको फ़ौरन ऐसे कर लेना है ताकि ये पतली हो जाए, बारीक। इसकी भी साइड चेंज कर लेंगे हम। इस तरह से हम सारी बना के रख लेते हैं। सारे क्रेप्स हमारे तैयार हो गए हैं। अब हम इसको बंद करने के लिए 1 टेबलस्पून मैंने मैदा लिया है। इसको पानी के साथ हम थोड़ा सा पतला कर लेंगे इसको बंद करने के लिए। क्रेप्स और इसको बंद करने के लिए मैदे की हमने फिलिंग वो तैयार कर ली है। अब एक प्लेट में मैंने एक क्रेप्स रखा है, इसके ऊपर सेंटर में मैं फिलिंग रखूँगी जो चिकन की हमने फिलिंग बनाई है। इस फिलिंग को इस तरह से हम स्प्रेड कर लेंगे। इसके बाद हम इसको एक साइड से यूँ करेंगे और उसके ऊपर स्पून की मदद से हम ये मैदे को जो हमने बनाया है ये पानी डालकर इसको हम इसके साथ बंद कर देंगे। इसके बाद हम इस साइड पर भी लगाएंगे और इस साइड पर, इन दोनों साइड पर हमने मैदे की लगा दी है। इसको ऐसे पकड़कर ऐसे फोल्ड करेंगे, ज़रा सा हाथ से इसको दबा लें, दोनों साइडों से आप इसको ऐसे कर लें। ये हमारे क्रेप्स फिलिंग करके तैयार हो गए हैं। ये एक मैंने बना लिया है, अब फिर दूसरा भी ऐसे बनाएंगे। इस तरह से हम सारे बना लेंगे। सेंटर में इसकी फिलिंग डालनी है। फिलिंग को चम्मच के साथ आप सेंटर में कर लें स्क्वायर शेप में। इसके बाद एक साइड से यूँ करना है, फिर दूसरी साइड से। इसके नीचे ये हमने ये लगा लेनी है और दोनों साइडों पर ये मैदे की लगाकर इसको बंद कर लेना है। इसको लगा के आप 2 मिनट के लिए इसको ऐसे प्रेस करें, ये बंद हो जाएगी दोनों साइडों से।
सारे क्रेप्स फिलिंग करके मैंने इस तरह बना लिए हैं। अब इन्हें फ्राई करते हैं। नॉन स्टिक पैन को हमने सिर्फ ग्रीस ही करना है। इसमें ऑयल थोड़ा सा डाल के इसको स्प्रेड कर लें ताकि ये पूरे पैन में लग जाए। और ये गर्म होता है, इस पर फिर वो रखते हैं। ऑयल हमारा गर्म हो गया, अब हम इस पर रखते हैं। फ्लेम आपने बिल्कुल मीडियम रखनी है। इस तरह से ये रखते जाएं जितने इसमें आ जाएं। बिल्कुल इसको स्लो फ्लेम पे बनाना है। ऑयल इतना हो कि इन सब पर लग जाए, इतना ग्रीस करना है। अब हम इसकी साइड चेंज करते हैं। एक साइड हमारी हो गई, अब दूसरी साइड भी इस तरह ही हो जाए गोल्डन। अब हमारी दूसरी साइड भी हो गई है। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। ये हमारे मज़ेदार टेस्टी चिकन क्रेप्स तैयार हैं। ये बहुत ही इजी रेसिपी थी, आपने इसको ज़रूर ट्राई करना है और मुझे कमेंट्स में बताना है आज की रेसिपी कैसी लगी। इसको अपनी फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और सामने बेल को प्रेस करना है ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपको मिले। इसके साथ ही अल्लाह हाफिज़, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। फिर मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।